Hello friends, once again welcome back to you all on my YouTube channel. So friends, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और instagram handle at the rate RJ SHUBHAM Chandel पर हम लगातार आप लोगों को अपडेट्स देते रहते हैं, तो वो हैंडल अभी यहाँ पर खुल नहीं रहा, आपके पास लिंक यहाँ पर अवेलेबल होगा, तो आप लोग इस लिंक के through Instagram handle at the rate RJ SHUBHAM Chandel भी फॉलो कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, punjabi university patiala की एडमिशन्स की हम अगर बात करें तो एडमिशन्स लगभग लगभग अपने एंड फेज़ में है। थर्टी फर्स्ट मई काफ़ी सारे कोर्सेज़ की लास्ट डेट है। उस बीच मेरे instagram पर कुछ स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि भैया इनकी fee structure के बारे में भी बता दीजिए, क्या सीन है क्या नहीं। सो punjabi university patiala के बारे में ऑल्दो मैंने कम वीडियो बनाई है, बट मैंने आप लोगों को बताया था लास्ट ईयर भी कि कैसे आप लोगों को step by step form fill करना है, उसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आज बात कर लेते हैं इनके fee structure की। तो fee structure की अगर हम बात करें तो ये मेरे पास अभी पीडीएफ अवेलेबल है। सो इसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप लोगों की फ़ीस दी हुई है फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर की फ़ीस काफ़ी कम इस यूनिवर्सिटी की है। फ़ीस अगर हम कंपैरिजन करें बाकी यूनिवर्सिटी से, मतलब अफोर्डेबल है। और एमए ऑनर्स अगर हम बात करें तो यहाँ पर अलग अलग एमए दी हुई है। एमए में 9120 और 6140 रुपये यहाँ पर आप लोगों को फ़ीस दी हुई है। इसके अलावा जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन जो ये सब्जेक्ट हैं, इन सब्जेक्ट्स के अलावा जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में यहाँ पर 10,600 आपकी फर्स्ट सेम की फ़ीस और 7,120 आपकी सेकंड सेमेस्टर की फ़ीस। एमए तबला और MA tabla for foreign student भी यहाँ पर दिया हुआ है। सो यहाँ पर उसके लिए डिपार्टमेंट में बात करने के लिए बताया है इन्होंने। और इकोनॉमिक्स की 9770 और 6570। और इसके बाद एमएससी की बात करें तो यहाँ पर एमएससी की 12920 फीस है, 8670 सेकंड सेमेस्टर की। अप्लाइड मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग में 16360, 16350, ये दो सेमेस्टर, दोनों सेमेस्टर की अलग अलग फीस मैं आपको बता रहा हूँ। और बायोटेक्नोलॉजी और फूड टेक्नोलॉजी में 29,800, 29,780। और फिर आपकी पीएचडी आती है, पीएचडी की इन्होंने फ़ीस दी हुई है। फिर अदर मास्टर कोर्सेज एमबीए की यहाँ पर 45,000 दी हुई है। उसके बाद आपकी एमबीए ड्यूअल डिग्री 1+1, तो इसमें आपकी इन्होंने ओवरऑल आपको दिया हुआ है 2,64,000 आप लोगों को पड़ने वाली है। फिर इंटरनेशनल बिजनेस का दिया हुआ है इन्होंने only for first semester 2,64,000, MBA finance, तो ये सारे कोर्सेज़ की यहाँ पर आप लोगों को फ़ीस दी हुई है, आप अपने कोर्स के अकॉर्डिंग इसे देख सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं अदर मास्टर कोर्सेज़ की, तो एम टेक वगैरह यहाँ पर दिया हुआ है इन्होंने three lakh one, one thousand, यहाँ पर थर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पर दिया हुआ है, सॉरी थर्टी वन थाउजेंड। उसके बाद है आपका ट्वेंटी सेवन थाउजेंड और बाकी कोर्सेज़ भी यहाँ पर दिए हुए हैं। फिर आता है आपका five year integrated courses. Five year integrated courses में आपकी यहाँ पर फ़ीस दी हुई है इन्होंने।
ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ और ज़्यादातर की यही है। उसके बाद सोशल साइंसेज में फाइव ईयर प्रोग्राम दिए हुए हैं इन्होंने। यह आप लोगों के फिजिकल एंड केमिकल साइंसेज के साइंसेज के कोर्सेज़ की ट्वेंटी थाउजेंड है। फिर यहाँ पर आपके आर्ट्स के आते हैं ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास आप लोगों की एक सेमेस्टर की फ़ीस है, यानी कि साढ़े बारह हज़ार रुपये। लैंग्वेज कोर्सेज़ की आपकी साढ़े सात हज़ार रुपये है एक सेमेस्टर की फ़ीस और परफॉर्मिंग एंड विजुअल आर्ट्स की आपकी नौ हज़ार पाँच सौ दस और चौंसठ सौ रुपये फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर की फ़ीस है। फिर बैचलर्स डिग्री और बैचलर्स डिग्री में जो आपकी थ्री ईयर डिग्री होती थी बट अब फोर ईयर डिग्री हो गई है, इन्होंने नोटिफिकेशन निकाला है। फिर यहाँ पर आपकी सैंतीस हज़ार दो सौ सत्तर ये आपकी होटल मैनेजमेंट की है, चौदह हज़ार आपकी टूरिज़्म मैनेजमेंट की है, चौदह हज़ार क्या पंद्रह हज़ार ही लगा लीजिए आप इसे। और ये दो ये सेम सेकंड सेमेस्टर के लिए भी है और साइकोथेरेपी के लिए है, फार्मेसी के लिए है यहाँ पर थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़, यानी कि फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ आपकी ओवरऑल ये पड़ने वाली है आपको। फिर लाइब्रेरी साइंस की है नौ हज़ार चार सौ दस, फिर बी कॉम कॉमर्स डिपार्टमेंट की इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार आपकी सेमेस्टर वाइज पड़ने वाली है। फिर है गुरमत संगीत की, तो ये डिपार्टमेंट आप लोगों को बताएगा। बी सी ए की यहाँ पर thirty thousand thirty thousand seats fees आप लोगों को पड़ने वाली है। और फिर आता है आपका बी ए बी एड, तो बी ए बी एड की ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ आपको एक सेमेस्टर की फ़ीस पड़ने वाली है। बी टेक की यहाँ पर आप लोगों को दी हुई है एक लाख इक्कीस हज़ार रुपये सेमेस्टर वाइज दी हुई है इन्होंने। एम बी ए की दी हुई है थर्टी नाइन थाउजेंड और इसके बाद आपकी एम कॉम ऑनर्स की दी हुई है ट्वेंटी वन थाउजेंड। और फिर पीजी डिप्लोमा कोर्सेज़ की बारह हज़ार चार सौ पचास और आठ हज़ार तीन सौ साठ, ये वन ईयर कोर्सेज़ हैं। फिर पीजी डिप्लोमा कोर्सेज़ कुछ अलग और कोर्सेज़ हैं तो उनकी भी यहाँ पर इन्होंने फ़ीस दी हुई है। डिप्लोमा कोर्सेज़ की यहाँ पर आप अलग अलग जैसे कि आपके लैंग्वेज में हो गया और पर्शियन में और कर्मकांड में French, German diploma, foreign languages के डिप्लोमा है, तो ये आप लोगों को आठ से दस हज़ार रुपये फ़ीस इसकी दी हुई है यहाँ पर अलग अलग कोर्सेज़ की। फिर सर्टिफिकेट कोर्सेज़ की है उर्दू वगैरह की, तो इनमें आपकी आठ हज़ार फर्स्ट सेमेस्टर की और साढ़े पाँच हज़ार सेकंड सेमेस्टर की है और दो हज़ार आठ सौ चालीस बाकी सर्टिफिकेट कोर्सेज़ की इन्होंने फ़ीस दी हुई है। फिर है थ्री मंथ का सर्टिफिकेट कोर्स है जिसमें आपकी कोई फ़ीस नहीं लगने वाली है। योगा योगा का जो है वो छः हज़ार आठ सौ रुपये आपकी फ़ीस लगने वाली है। बी टेक स्पेशलाइज कोर्स की इन्होंने दी हुई है फिफ्टी नाइन थाउजेंड। तो ये सारी फ़ीस है। अब आपके इनके जो एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं और जो इनके कॉलेजेस हैं, लॉ डिपार्टमेंट की फ़ीस दी हुई है इन्होंने, यादविंद्रा कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग की फ़ीस दी हुई है इन्होंने, इनकी सिर्फ वेबसाइट दी है, फ़ीस नहीं दी है। फिर एलएलबी की आती है, थ्री ईयर एलएलबी की नौ हज़ार चार सौ अस्सी है, एलएलएम की दस हज़ार छः सौ साठ है। और फिर आपका पंजाबी पंजाब स्कूल ऑफ लॉ, तो यहाँ पर बी एल एल बी पाँच साल का जो है उसमें इकतालीस हज़ार दो सौ दस एक सेमेस्टर की आपकी फ़ीस पड़ने वाली है। और यहाँ पर बाकी डिटेल्स भी इन लोगों ने दी हुई है, हॉस्टल चार्जेस दिए हुए हैं, hostel fees for engineering hostel, तो यहाँ पर आप लोगों को दिया हुआ है is 920 per month whereas other hostels is R S four twenty per month. और charges for stay for short period, तो अगर तीन महीने के लिए चालीस रुपये आपको पर डे देना पड़ेगा और आप लोगों को हंड्रेड रुपये मिनिमम चार्ज उसके होंगे। तो ये सारी डिटेल्स इन्होंने दी हुई हैं, यहाँ पर पूरे चार्जेस की डिटेल दी हुई है। तो आप लोग अपने हिसाब से अब देख लीजिए कि आपको कौन सा जो है वो सही पड़ने वाला है। सो फ्रेंड्स, होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे आपकी क्या क्वेरी, जो भी क्वेश्चन होगा आपका मैं सॉल्व जरूर करूँगा। कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें। Thank you so much for watching.